नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। अक्सर अपने बयानों को लेकर सुर्खियों में रहने वाली सुप्रिया श्रीनेत एक बार फिर मारे गए नक्सलियों पर बयान देकर सुर्खियों में आ गई हैं। कुछ दिन पहले ही फिल्म अभिनेत्री और लोकसभा प्रत्याशी कंगना रनौत के खिलाफ बयान देकर विवादों में घिरी थी। गौर करने वाली बात यह है कि छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित कांकेर जिले के हिदूर और Kalpar गांव के जंगल में हुए police और नक्सली मुठभेड़ को Congress ने पहले तो फर्जी बताया और अब Congress प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत के बयान ने छत्तीसगढ़ में राजनीति गर्मा दी है, क्योंकि Congress प्रवक्ता ने नक्सलियों को शहीद बता दिया है। उनके इस बयान के बाद हर तरफ से Congress की जमकर फजीहत हो रही है और कई बड़े सवाल भी खड़े हो रहे हैं। इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Sir, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
सुप्रिया श्रीनेत विवादों में तो रहती हैं अपने बयानों को लेकर, लेकिन एक बार फिर से नक्सलियों को शहीद बता दिया।
देखिए, इसमें सुप्रिया श्रीनेत की कोई गलती तो नहीं नजर आ रही है मुझे। वो प्रवक्ता हैं और जो उनको कहा गया होगा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको एक बात कहनी है, उन्होंने ये बात कह दी। और जिस समय वो इन बातों को कह रही थी, आत्मग्लानि से वो पूरी तरीके से सराबोर थी। जुबान तो चल रही थी, शरीर धोखा दे रहा था, बॉडी लैंग्वेज ठीक वैसी ही थी कि उनको ये बातें कहने में शर्म आ रही हो। क्यों? क्योंकि Congress पार्टी ने आज बता दिया कि वो वाकई टुकड़े टुकड़े गैंग के सबसे बड़ा प्रवक्ता बन चुका है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कौन क्या बोलेगा ये जयराम रमेश तय करते हैं, और जयराम रमेश एक वामपंथी है। आपने आतंकवादियों को आज शहीद बता दिया। घटना क्या है? उनतीस आतंकवादी मारे गए हैं, जिसे हम लोग नक्सलवादी कहते हैं।
जी।
नक्सलवादी और आतंकी में कोई फर्क नहीं है। कोई सुरक्षा बल का, हिंदुस्तान का कोई जाबाज सैन्य अधिकारी, किसी की मौत नहीं हुई। तीन घायल हुए हैं। मरा सिर्फ ये दानव, ये नक्सली, ये आतंकी लोग मारे गए हैं। और Congress पार्टी ने कह दिया कि ये शहीद हैं। चुल्लू भर कहीं पानी मिलता है वहां डूब मरो rahul Gandhi तुम।
तुमसे यह अपेक्षा नहीं थी कि तुम Congress पार्टी को उस जगह पे ला करके खड़ा कर दो कि जहां हम लोगों को यह कहने पे मजबूर होना पड़े कि आज Congress पार्टी एक देशद्रोही पार्टी बन चुकी है। नक्सली बचाएंगे, कहते भाई संविधान बचाना है। नक्सली इस संविधान के सबसे बड़े दुश्मन है, इस डेमोक्रेसी के सबसे बड़े दुश्मन अगर कोई है वो नक्सली हैं। और ये हम नहीं कह रहे, ये तो तुम्हारी सरकार ने पार्लियामेंट के अंदर कहा था, ये तो तुम्हारे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने कहा था कि हिंदुस्तान को अगर सबसे ज्यादा किसी से खतरा है, पाकिस्तान चीन सबसे हटा करके उससे ज्यादा कोई खतरनाक है तो वो ये नक्सली है, ये माओइस्ट है। शहीद बना दिया। कभी बाटला हाउस में कोई आतंकी मारा जाता है तो soniya Gandhi रोने लगती हैं। कुछ दिन के बाद ये भी आएगा rahul Gandhi फपक फपक के रो रहे थे, हाँ, कि हाय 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 हमारे नक्सलियों को मार दिया। जरा सा भी आइडिया है कि आखिर है कौन ये? या फिर Congress पार्टी ये बताए कि चाइनीज दलाल के रोल में तो नहीं Congress पार्टी आ गई है, क्योंकि जो नक्सली हैं ये बेसिकली चाइना के द्वारा मॉनिटर किए हुए, उनके द्वारा पैसा दिया हुआ, उनके द्वारा हथियार दिया हुआ, उनके द्वारा दिमाग दिया हुआ, उनकी ही आइडियोलॉजी, उनकी विचारधारा पे हिंदुस्तान में ऑपरेट करते हैं। और ये मत भूलिए, दुनिया के टॉप टेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस में इसका नंबर, नंबर तीन आता है। ये तालिबान से भी ज्यादा खतरनाक है, ये अलकायदा से भी ज्यादा खतरनाक है। तो ये आपने आतंकियों को कह दिया, सैनिक वहां लड़ रहे हैं, हिंदुस्तान की सेना लड़ रही है, तो हम शहीद कर रहे हैं। किसको शहीद कर रहे हैं भाई? वोट के चक्कर में आप ये काम करोगे? वोट के चक्कर में आप जो है बिल्कुल आतंकवादियों के साथ खड़े हो जाओगे? जो गलती पिछली बार इन लोगों ने पुलवामा के बाद कहा था, पाकिस्तान के साथ सुर में सुर मिला करके सबूत मांग रहे थे, यही गलती Congress पार्टी से हो गई है। नक्सली चाइनीज दलाल हैं, ये टुकड़े टुकड़े गैंग, ये हिंदुस्तान के अंदर में जितने, चाहे उसमें पत्रकार हो, जेएनयू के प्रोफेसर हो, डीयू के प्रोफेसर हो, आईआईटी के कुछ लोग हों, टिस के लोग हों, ये सारे लोग आतंकवादी हैं। क्यों? क्योंकि इनकी विचारधारा ही यही है। आप देखिए इनके पास से क्या मिला है, इनके पास से क्या मिला है? ए के फोर्टी सेवन का जखीरा, एक से एक असॉल्ट राइफल, मशीन गन, हथगोले। ये कौन से, किस आंख से आपने देख लिया कि इन लोगों को शहीद का दर्जा आपने दे दिया? बोलते हुए शर्म नहीं आई Congress पार्टी को? तो ये देखिए Congress पार्टी जो है चली गई है गर्त में, बिल्कुल गर्त में चली गई है। rahul Gandhi जो है इस Congress पार्टी को तबाह और बर्बाद करने में टूटे।
क्या आदत बनती जा रही है क्या? पहले बयान फिर सफाई दे रहे हैं ये लोग, बोल रहे हैं कि तोड़ मड़ोड़ के बयानों को पेश किया।
आ, अरे तोड़ मरोड़ कुछ ना, तोड़ना ना मरोड़ना है। शहीद कौन हुआ? वहां किसी अर्धसैनिक बल के किसी व्यक्ति की मौत हुई है क्या? जीते जी किसी को शहीद कहते हो क्या? ये कोई तोड़ना नहीं है ना मरोड़ना है। आप आकर के माफी मांगो। ये चाइनीज दलाल यहां पे बैठ करके आप जो है चाइना से पैसे भी खाओगे और चाइनीज एजेंट्स जो ये जो नक्सली हैं उसके लिए आप शहीद का दर्जा उनको दोगे। क्या है इनकी विचारधारा, क्या है इनकी आइडियोलॉजी? ये हिंदुस्तान के संविधान को बदलना चाहते हैं, ये हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी खत्म करके अपना कम्युनिज्म वाली आइडियोलॉजी को पूरे देश में लागू करना चाहते हैं।
हम्म।
और ये मत भूलना rahul Gandhi, ये तो होगा नहीं, लेकिन जिन देशों में इस तरह के बरबख्त वाहियात लोगों की सरकार आई है, तुम्हारे जैसे लोगों को सबसे पहले इन लोगों ने पब्लिक में काटा है। ये वॉलंटियर रेवोल्यूशन को लेकर के चलते हैं, वामपंथी है टोटल। और जो कोई भी कहे कि नक्सलिज्म जो है लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम नहीं है, ये एक सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम है, आप समझिए कि वो दलाल है। तमाशा हो रहा है देश के अंदर में। यही नक्सली मारेंगे अभी, मैं आपको बता दे रहा हूं। ये जो rahul Gandhi उसके चट्टे बट्टे आसपास जितने लोग घूम रहे हैं, ये वही लोग हैं जो अर्धसैनिक बल के ऊपर ये नक्सली हमला करते हैं, उनकी जब हत्याएं करते हैं तो जेएनयू में सेलिब्रेशन होता है। वही सेलिब्रेट करने वाले लोग सब पहुंच गए, ये कन्हैया कुमार से लेके ये सारे लोग।
तो इस तरह की हरकत करने से क्या लगता है Congress को क्या मिलेगा सत्ता?
भाई Congress पार्टी के लिए तो भाई देखिए ये तो कोल्हू का बैल हो गया है ना। ये लोग छत्तीसगढ़ में सोच रहे हैं कि भाई नक्सलियों के फेवर में बयान दे दो, नक्सली समर्थन कर देंगे, वोट मिल जाएगा।
हम्म।
ये इनकी बिल्कुल नीचता वाली सोच है। आप देश की सिक्योरिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज करोगे?
इन नक्सलियों ने हजारों लोगों को और अर्धसैनिक बल के लोगों की हत्याएं की है। और आप ऐसे समय पे जब इतना बड़ा एनकाउंटर होता है, पुराना एक्सपीरियंस सही कह रहा है कि नक्सली फिर वापस जो है बदला लेते हैं, वो अटैक करते हैं, तब क्या rahul Gandhi इंडिया गेट के ऊपर खड़ा होकर के वहां पे डांस करेंगे, सेलिब्रेट करेंगे जैसे जेएनयू में सेलिब्रेशन होता है?
हम्म।
उसी गैंग के लोगों को तो आसपास बिठा लिया इन लोगों ने। rahul Gandhi को, soniya Gandhi को, प्रियंका वाड्रा को सामने आकर के बताना चाहिए कि सुप्रिया श्रीनेत ने अपने मन से कहा है या फिर ये पार्टी लाइन है। और आज इस बयान के बाद से वैसा कोई भी शख्स जो इस देश को प्रेम करता है, देश के संविधान में, देश की डेमोक्रेसी में विश्वास रखता है, Congress पार्टी को कंडेम करना चाहिए।
हम्म।
आप देशद्रोहियों के साथ खड़े हो जाएंगे, इससे बड़ा ये तो आपके समझिए जिहादियों से ज्यादा खतरनाक है ये वायरस। ये एक घून है, एक बीमारी है। जनरल रावत थे जिन्होंने ये कहा था कि India is ready for two and half front battle. Two and half front battle क्या है? एक फ्रंट पाकिस्तान है, दूसरा फ्रंट चाइना है, और ये हाफ फ्रंट ये नक्सली हैं। और आप इस तरह की चीजें कह के आप चुनाव जीतने के बारे में सोच भी रहे हो? Congress पार्टी जो कुछ भी बचा कुचा इनकी साख थी, आज इन लोगों ने उसे भी नष्ट कर दिया है।
हम्म। बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो सुप्रिया श्रीनेत के नक्सलियों को शहीद बताने पर जमकर बवाल मचा हुआ है। Congress नेता अपने बड़बोलेपन की वजह से बार-बार बेइज्जत होते रहते हैं, फिर भी सबक नहीं लेते। गलती भी ऐसी करते हैं जिसके बाद मुंह छिपाकर भागना पड़ता है। सबसे बड़ा सवाल में आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।